जहन्द वंदे मातरम दोस्तों अगर आप इंडियान आर ए एसन अगनिवीर जोइन करना चाहते हों तो ये वीडियो आपके लिए है और आज मैं आपको पांच ऐसे टिप्स देने वाला हूँ जिसको अगर आप बड़े शिद्दत से फॉलो करते हो तो आपकी सिलेक्शन अगनिवीर में जीडी, क्लार्क और ट्रेड्समेन के लिए जो है वो फॉर्म निकलता है अब आपको सबसे पहले ये देखना है कि आप किस पर जाना चाहते हो आपका क्वालिफिकेशन क्या है हाइट क्या है और आप फोज में क्या काम करना चाहते हो सबसे पहले अपना ग पर बैठ करके कभी भी आपको पढ़ाई नहीं करनी हैं आपको एक टेबिल खरीदना है अगर आपके पास में टेबिल खरीदने का पैसा नहीं है तो जमीन पर सारी ऐसी चीज़े आप पढ़ना शुरू कर देतो हो जो ज़रूरत नहीं है आप कब लाइन से भटक जाओगे आपको पता भी नहीं चलेगा इसलिए सिलबस को सबसे पहले स्टडी करना ज़रूरी है टिप नंबर थ्री सिलबस को जैसे ही आप स्टडी कर लेते हो उसके बहुत सहुलियत मिलेगी आसानी होगी ये समझने में कि कौन से सब्जिक्ट पर आपको कितना वक्त देना है ताकि आप एक अच्छा स्कोर कर सको ये तीन टिप्स बहुत ही बेसिक टिप्स हैं ये टिप नंबर फोर बहुत ज़द इंपॉर्टन्ट है इसको बड़े ध्या जितने भी किताबें हैं जिससे अगनिवीर के सिलबस की पढ़ाई होती है ट्राइ किए कि उन सभी किताबों को खरीद लेना देखिए अगर आपके पास में उतना पैसा नहीं है तो मैं ये सज़ेस्ट करूँगा कि बहुत सारी जगों पर सेकेंड हैं किताबें मिलती हैं वो खरीद लिये लेकिन वो आपका परसलनल किताब होना चाहिए जिनरल होता यह है कि आप जहाँ पर भी रहते हो उसके आस पास पर भी आपके जो दोस्त हैं वो भी अगनिवीर की तयारी कर रहा होता है तो आप लोग शेरिंग में किताब खरीद लेते हैं साथ दिन तूर साथ दिन में रखूंगा मैं जरॉक्स कर लूँगा ई-book से पढ़ लूँगा मोबाइल में फोटो खीच लूँगा ये सारे चोचलों को बंद करना पड़ेगा आपको किताब पर इंवेस्ट करना पड़ेगा कभी भी किताब में इंवेस्ट करने से पहले मत सोचिए आपकी जब नौकरी लग जाएगी एक बार तो फर्स्ट महिने का जो पेमेंट आएगा वो किताबों के दाम से कहीं गुना जादा आपको मिलेगा अगर आपके पास में सही किताब सही समय पर नहीं है अपका परसनल किताब नहीं है तो आप ये फोटो कीचने में जेरॉक्स करने म इबू को ढूंडने में इन सब में बहुत ज़्यादा वक्त और एनर्जी बरबाद कर दोगे इससे अच्छा है वो वक्त और वो एनर्जी आप पढ़ाई पर लगाओ ताकि आप दूसरे लड़कों से आगे निकल जाओ ये competitive exam है यहाँ पर time की value है आपको समझना एक और चीज़ में आपको add करके देता हूँ आपको दिन में 6 घंटे की पढ़ाई करनी है यहाँ पर आपको compromise नहीं करना है तीन तीन घंटे के दो shift लगवालो एक सुबह एक शाम को या फिर दो दो घंटे के तीन shift लगवालो वो आपकी उपर depend करता है लेकिन आपको 6 पर आते हैं जो कि physical के उपर है physical को हम इसी tip में पूरी तरीके से clear कर देंगे रास्ता आपको दिखा देंगे दोड़ना आपको पड़ेगा अगनिवीर की तैयारी जब आप कर रहे हो physical के लिए ground में जाते हो training करने के लिए वहाँ पर बहुत सारे ऐसे लड़के मैंने देखे हैं जो jogging करना शुरू करते हैं पांच किलो मेटर दस किलो मेटर ताकि उसका जो stamina है वो बढ़े ऐसा करने की जारूरत नहीं है आपके सामने आपका goal clear है आपको साड़े पांच मिनिट में 1600 मेटर की दोड़ लगानी है उसका speed क्या होगा आप किस तरीके से उस endurance को achieve करेंगे यह आपका goal होना चाहिए और जब आप ground पर training करेंगे उस वक्त पर आपका goal साड़े 5 मिनिट नहीं 5 मिनिट 15 सेकंड 5 मिनिट 20 सेकंड होना चाहिए 10-20 सेकंड आपको कम करके practice करना है इससे आपके chances बहुत ज़्यादा high हो जाएंगे कभी भी साड़े 5 मिनिट goal ले करके practice मत क दीजिए अननिससरी 15 किलोमेटर 20 किलोमेटर भाग करके endurance बढ़ानी की ज़रत नहीं है वो आपको training में करवाये जाएगा नौकरी मिलने के बाद आप सिर्फ अपने दिन चरिया में 24 घंटे के भीतर एक घंटा सुभा ground पर दीजिए और एक बात के अध्यान रखियेगा training को complete करते हैं उसके बाद 6 से 8 बजे तक कप्पे शप्पे लड़ाते हैं अड़ा बाजी करते हैं चाय के टपरी पर रुखते हैं उसके बाद घर आते हैं ऐसा बलकुल नहीं करना है इसका मतलब हम कभी भी दोस्तों से नहीं मिलेंगे बलकुल दोस्तों से मिलिएगा इनरजी को गप्प शप्पे करने में अड़ाबाजी करने में मत विस्ट किये उस इनरजी को पढ़ाई पर लगाई ये ग्राउंड से आते ही फ्रेश होकर के नहाद होकर के आपको पढ़ाई के लिए बैठना है जब आप शाम को पूरी तरीके से ठक जाएंगे उसके बात कर लिए कंस्टेबल वाला पोस्ट आपको रोक नहीं पाएगा कोई अगर आप मुझसे और help चाते हो और guidance चाते हो तो आप नीचे comment करो help मैं इस तरीके का वीडियो और भी जाता बनाऊंगा ताकि आपका जो नौकरी मिलने का रास्ता है वो आसान हो सके इसी तरीके के व सब्सक्राइब करके लोडिफिकसन को प्रेस कर लिए मिलता आप सब्सक्राइब वीडियो में तब तक लिए जहन्त वंदे मातरम